महिला थाने का निरिक्षण सियो ने कहा थाने पर शिकायत लेकर आने वाली महिलाओं की सरहलता से सुननी जाए शिकायतें खबर भधोही सनवाद अताये के फारुकी द्वारा की गई रिपोर्ट भधोही जनपत के और आई क्षेत्रा दिकारी रामलखन मिश्रा द्वारा महिला थाना वग्यानपूर पहुच कर निरिक्षण किया गया क्षेत्रा दिकारी द्वारा थाने पर विवेचकों के साथ मीटिंग कर लंबित एकमात की समीक्षा की गई वही लंबित विवेचनाओं के निस्तारण करने के साथ साथ पीडित महिलाओं के लंबित प्रार्थना पत्रों का निस्तारण करने के लिए प्रभारी निरिक्षण मक्खन लाल को निर्देश इत किया क्षेत्र अधिकारी रामलखन मिश्रा द्वारा महिला थाने के कार्या लेये, रजिस्टरों का अवलोकन, कम्प्यूटर का क्ष, रखरखाव, परिसर की साफ सप्पाई आधिका ने रिक्षन किया, इस दोरान मामलों के निस्तारण हेतू प्रभारी ने रिक्षा को ग्षेत्र ग्यानपूर के गोपी गंज ग्यानपूर मार्ग पर गिरधरपुरा मोड के समीप, आज शुकरवार को अपराहनकार और आटो की टक कर हो गई, इससे आटो पलट गया, दुरघटना में आटो पर एक ही परिवार के कोईरोना थाना, ख्षेत्र के अब सरोज, तारा देवी, शिव कुमार, सुशीला और कलावती घायल हो गई, आटो पर सभी एक ही परिवार के लोग घायल बताए गए, हैं, मुके पर पहुंचे लोगों ने आटो के नीचे दबें लोगों को निकाल कर अस्पताल पहुंचाया, जहां सभी का उपचार मह आटो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन को दबाना ना भूले, धन्यवाइब